हेलो दोस्तों, आज हम लोग जो अपना marble cutter ग्राइंडर है उसका जो कटर वाला जहाँ से जिसमें दोस्तों ब्लेड लग रहा लगता है वो बैरिंग कैसे चेंज करें उसके बारे में हम लोग बात करेंगे आगे की वीडियो में। सबसे पहले ये देखिए दोस्तों, उस बैरिंग को निकालने के लिए इसमें ये चार दोस्तों स्क्रू दिए हैं, जो इनको हम लोग स्क्रू ड्राइवर की मदद से एक एक करके खोल लेंगे। Guri electrician and plumber channel को आप सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और फॉलो करें। आप लोग हमारे चैनल को यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे लाइक, फॉलो और शेयर करें। ये देखिए दोस्तों, जो अपने marble cutter में आगे बैरिंग को टाइट करने के लिए चार स्क्रू लगे होते हैं, उनको हम लोग एक एक करके स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल लेंगे। कुछ marble cutter में दोस्तों इस तरह स्क्रू ड्राइवर की मदद से लगने वाले स्क्रू आते हैं, कुछ में दोस्तों यहाँ एलन की के नट भी आते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने नट चारों नट खोल लिए और जो इसके marble cutter के जहाँ कटर लगता है वो असेंबली हमने पूरी खोल ली। और ये देखिए दोस्तों, जो इसकी शाफ्ट है वो पूरी तरह दोस्तों लूज हो चुकी है और उसमें दोस्तों बहुत ज़्यादा प्ले आ गई है, इसीलिए उसको हम लोग निकालेंगे। सबसे पहले दोस्तों इसके प्लेट प्लेट सपोर्ट में जो दोस्तों आगे नट लगे होते हैं उनको हम लोग निकाल देंगे। और अब दोस्तों हम लोग जो इसकी गरारी वाली शाफ्ट है दोस्तों उसको हम लोग पूलर की मदद से इसके बीच में से निकालेंगे। Guri electrician and plumber channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, वीडियो को फॉलो कर, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें। ये देखिए दोस्तों, हम लोग जो पुलर पुलर है उसकी मदद से दोस्तों हम लोग जो इसकी शाफ्ट है उसको हम लोग दोस्तों निकालेंगे। पुलर को अच्छी तरह से लगाने के बाद दोस्तों हम लोग इसको टाइट करेंगे और अपनी जो पाँच इंची marble cutter की शाफ्ट है दोस्तों वो आसानी से बाहर निकल जाएगी। और उसके बाद दोस्तों ये देखिए, अब इसकी शाफ्ट दोस्तों निकल गई और अब असेंबली में दोस्तों इसकी में सिर्फ बैरिंग बचा है, उसको थोड़ा सा दोस्तों हम लोग साफ़ कर लेंगे क्योंकि उसमें ऑयल या ग्रीस लगा होता है।
अब हम लोग दोस्तों इसमें दोस्तों एक लॉक दिया होता है, सेफ्टी लॉक, उसको हम लोग दोस्तों पहले थोड़ा साफ करके उसके किनारे चेक करेंगे कि किस तरफ है। उसको हम लोग दोस्तों किसी भी चीज़ की मदद से चेक करेंगे कि वो दोस्तों किस साइड है। और बाद में दोस्तों हम लोग ये देखिए यहाँ पे दोस्तों इसमें एक जो सेफ्टी लॉक है वो दिया है, उसको हम लोग दोस्तों जो अपनी चिमटी है उसकी मदद से दोस्तों टाइट करेंगे और ऊपर को उठाएंगे और वो सेफ्टी लॉक दोस्तों आसानी से निकल जाएगा। अगर नहीं निकल रहा तो आप लोग स्क्रू ड्राइवर की मदद से भी उसको निकाल सकते हैं। Guri electrician and plumber channel को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। ये देखिए दोस्तों इसका लॉक निकल गया। अब हम लोग दोस्तों इस असेंबली के बीच में थोड़ी सी हैमर की चोट लगाएंगे और ये अपना बैरिंग दोस्तों निकल गया। ये देखिए दोस्तों बैरिंग कितना लूज है, इसीलिए हम लोग इसको साइड रख देंगे दोस्तों। नया बैरिंग हम लोग लेंगे दोस्तों, नया बैरिंग हम लोग लेंगे और इसको अच्छी तरह से साफ़ करेंगे। और इसमें जो इसकी दोस्तों कटर की ब्लेड की असेंबली होती है उसमें हम लोग दोस्तों नया बैरिंग रखेंगे। ये देखिए दोस्तों छः हज़ार दो नंबर बैरिंग हम लोग मार्केट से लेके आए। ये देखिए इसको हम लोग अच्छी तरह रखेंगे और थोड़ी सी हैमर की चोट की मदद से ये आसानी से दोस्तों बैठ गया। अब हम लोग दोस्तों जो इसका सेफ्टी लॉक है उसको भी हम लोग दोस्तों इसमें दोबारा दबा के फिक्स करेंगे। इसको लगाने में दोस्तों थोड़ी सी परेशानी आएगी, इसीलिए कोई बात नहीं, जितना टाइम लगेगा हम लोग इसको अच्छी तरह से इंस्टॉल करेंगे। उससे पहले दोस्तों आप हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके बताएं आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है। दोस्तों हम लोग आपके लिए नई नई वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं दोस्तों, जितना हमसे होता है। ये देखिए दोस्तों ये थोड़ा लॉक लग नहीं रहा, अब थोड़ा सा और इस पर हम लोग चोट मारेंगे और ये बिल्कुल अच्छी तरह से बैरिंग नीचे बैठ गया। अब हम लोग दोस्तों इसके ऊपर जो अपना सेफ्टी लॉक है उसको रखेंगे और हैमर की मदद से थोड़ी सी चोट लगाएंगे और जो अपना टेस्ट पिन है उसकी मदद से इसमें दबा के दोस्तों इसको अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। ये देखिए दोस्तों अपना सेफ्टी लॉक लग गया और बैरिंग को भी कोई नुकसान नहीं हुआ। अब हम लोग दो, दोस्तों जो इसकी शाफ्ट है उसको भी उसके ऊपर रखेंगे और घुमा के देखेंगे, ये बिल्कुल बढ़िया चल रहा है। और इस पर भी थोड़ी सी दोस्तों आराम आराम से हैमर से चोट करेंगे और ये भी अच्छी तरह से बैठ गया और अपना शाफ्ट और बैरिंग अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। उसके बाद दोस्तों जो इसके कटर ब्लेड के नीचे एक सेफ्टी पिनें होती हैं या जिनको हम लोग जो कटर के आसपास दो पैकिंग लगती है उसको भी हम लोग लगा देंगे। और उसके बाद दोस्तों हम लोग इसको उसी तरह है कटर की बॉडी में अच्छी तरह से दबा के पहले दोस्तों थोड़ा सा जो यहाँ पे जो मिट्टी लगी है उसको हम लोग साफ़ कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों ये अच्छी तरह से बैठ गया। अब हम लोग इसके दोस्तों जो चार नट हैं जो हमने निकाले थे उन लोग को नटों को भी हम लोग, ये देखिए दोस्तों ये बैठा नहीं, इसको हम लोग हाथ की मदद से अच्छी तरह से घुमा के बिठाएंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों ये बैठ गया और घुमा के देख लेंगे हाथ से। ये देखिए दोस्तों ये बैठ गया। अब हम लोग इसकी अलाइनमेंट सही करेंगे और जो इसके चारों नट हैं उन नटों को एक एक करके हम लोग दोबारे स्क्रू ड्राइवर की मदद से अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। Guri electrician and plumber channel को दोस्तों सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, वीडियो को भी लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें। आप Guri electrician and plumber channel को यूट्यूब के अलावा फेसबुक और इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप और टेलीग्राम पे भी लाइक शेयर फॉलो करें और कमेंट करके बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों हमने चारों नट इसके पहले नॉर्मल टाइट कर लिए। अब हम लोग दोस्तों इसके जो चारों नट हैं उनको अच्छी तरह से स्क्रू ड्राइवर की मदद से टाइट कर देंगे। और ये दोस्तों अपने कटर में जो ब्लेड लगता है उसकी असेंबली का बैरिंग छः हज़ार दो बैरिंग अच्छी तरह से इसमें फिक्स हो गया और इसको थोड़ी सी हम लोग साफ़ सफाई कर देंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।